हेलो फ्रेंड्स, विल्कम टू हेल बॉक्स आज हम जानेंगे डिक्स्टॉप या लैप्टॉप में पास्वार्ट कैसे सेट करते हैं कि क्योंकि हम सम्घे जानते हैं पासवार्ड अगर आपके desktop या laptop या घर में या office में पासवार्ड शेट किया नहीं होगा तो आपके computer कोई भी यूज कर सकते हैं आपके computer data के साथ झेड शहर कर सकते हैं data chain कर सकते हैं तिसलिए पासवार्ट कोई पर भी अगर कॉम्पूटर आप यूज कर रहे है तो आप पासवार्ट सेट करना बहुत जोरी है हम जानेंगे कैसे पासवार्ट सेट करते हैं पासवार्ट सेट करने के लिए पहले आपको start menu में जाना है restart menu है start menu के Click करना है उसके बात जाना है control panel control panel में control panel open करना है यहां पर आपको option में लगा user accounts यहां पर user accounts है तो यहां पर यूजर एकाउंट में जाना है उसके बाद create a password for your account यहां पर पहले यह दिया हुआ है create a password for your account ओके select it and then आपको password यहां पर set करना है अब password में कुछ भी दे सकते हैं हम पासवर्ट दे रहे है फोड डिजिट का अब जितना लॉंग password देंगे उतना सीकुर्ड जाधा होगा और आप यहां जोरू ख्याल रही है कि आप अपर के से लुआर के सलेटर यहां पर डिफरेंट है अगर आप अपर के सलेटर लेटर देते हैं तो आपको जब आउपन क आपको दो बात देना है पासवर्ट क्लिक करने पर आपको पासवर्ट जो है हाँ अभी पासवर्ट आपका पोडेट होगी है अब आप देखते हैं कैसे काम कर रहे है या नहीं अब कॉम्पूटर का अभी स्लिप मोड बे ले जाते हैं कि स्लिप पासवर्ट काम कर रहे हैं कि देखते हैं अभी कॉम्पूटर स्लिप मोड बे गया अभी कॉम्पूटर आन होगा तो पता चल जाएगा कि पासवर्ट हाँ अभी अफ़ पासवर्ट मांग रहा है यह पासवर्डब देंगे तो यह हम आःखने में फोल दिजिसलिक का पासवर्ट दिया था मिए उस पासवर्ट से खोल रहा है कि नहीं है यह और यह ओपीन होगिया के इस तरह से आप इसको आपिम्पीट्र में या desktop या laptop में कोई भी password set कर सकते हैं अगर आप कोई वीडियो काम का लगा तो आप ज़रूर इसे subscribe करिएगा हमारे YouTube चैनल पर ओके थैंक यू